हेलो दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वाज़ात है मेरी यूटूब चलन आल रांडर इंडिया में आज हम देखेंगे उत्रप्रेश राजी के विषय में इस प्रतेक इसमें बहुत ही महत्रपूर वीडियो साबित होने जा रहा है जो छोटेज लेकर बड़े जो है एक्ज तो इसमें सभी जिले की स्थिती देखेंगे और उस जिले में क्या important चीज़े हैं और किस से question आते हैं वो देखेंगे किसी जिले में अगर कोई विषय जन जाती पाई जाती है तो उसका जिक्र होगा किस चेत्र में कौन सा विषय उस्तों मनाया जाता है या मेला मनाया जात देखेंगे चली स्टार्ट करते हैं तो आप यह सा से पहले उत्रप्रदेश की location देख लीजें और यह रेट कलर में हमारा दिल्ली है देश की राजधानी दिल्ली ठीक है और उत्रप्रदेश हमारा यहां पे स्थित है अगला जब यह देखें उत्रप्रदेश का political map जब देख रहे हैं सभी जिलो की एक छोटे-छोटे विस्थिती देख सकते हैं कैसे सब जिले हैं और यह जियोग्राफिक में सब नदिया जो है बहुत ही important role अदा करती है questions में भी और हमारी normal जैनकारी के लिए भी होना चाहिए तो आ गोमती खागराक लोगेशन यह है गोमती नदी लखनो की बहुत फेमस नदी यह लखनो जिला है देख सकते हैं अभी और आगे डिस्ट्राइब करेंगे तब सब्सक्राइब और यह रापती नदी है चंबल नदी इधर MPC होकर आती है बेतवा नदी इधर छांसी पप्रवेश करती है और सोन अदी यह उत्थर प्रदेश के सोनभद इस्टिक्स में होकर भैती है और गंगा में प्रवेश कर जाती है ठीक यह लग इसन देख लिया आपने तो अब चली यह सुरू करता है यह देख़िया हमारे सभी जिले हैं और उत्तरप्रदेश की लख पशू है सारस राज की पच्छी है उत्रप्रदिश का राज की पुस्प फूल पलास का फूल है तीसू का फूल भी गोलते हैं बहुत से जगह पे और असोप रिच्छे राज की पुरिच्छ है स्थापना उत्रप्रदिश की स्थापना 24 जन्वरी 1950 को हुई थी राजधानी इसकी लखनोव है 1935 से लखनोव बनी और आस्तक पर्मनेंट चली आ रही राजधानी प्रभुक नदिया इसमें देख लिए आपने गंगा यमना रांगंगा गोमती केन बेतवा घागरायन का जि देखे बहुत ज्यादा जिलों से राजियों से घिरा हूँ आठ राज है टोटल और एक केंसासित राज केंसासित राज जब समसकते हैं दिल्ली उससे घिरा हुआ है तो आठ राजियों कौन सा है उद्धर से एंटिक्लॉक शुरू करते हैं उत्राखंड जो साहनमपुर से यहां से लेकर यहां तक लगता है सबसे लंबा बॉर्डर जो है मत्रप्रदेश की ही लगती है उत्रप्रदेश के ध्यान लखेगा और यह सोन भदर में नीचे चत्तिस गड़ लगता है जारखंड इधर से टच करता है और पिहार टच करता है यह कुल आठ राज्य और एक केंशासित प्रदेश बतब कुल मिलाकर नौ री आठ राज एक केंशासित प्रदेश टच करते हैं इसमें सबसे डचले बलिया बलिया यह बलिया-जिले की लोकेशन है ये सबसे पूर्वी जिला है उत्वर्वाधिक जिलो को चूने वाला है और शामली प्रदेश का सबसे पस्चिमी जिला है टिप अगला अब हम जिले वा सुरू करते ये देखिए आपने सहारण न पूर देख लिया सहारनपूर जिला स्टार्ट करता है हैं प्रतिक जिलों के विश्य में सहारनपूर जिले में प्रमूख संस्थान काल से heißt ये सेंट्रल पलप एंड पेपर रिसर्श इंस्ट्टिटिट बहुत बार क्योशेशल ने कुशा जाता है सहारनपूर सबसे उत्तरी जिला है उत्तरप्रदेश का और यहां पर प्रमुख संस्थान है इसका नाम है सेंट्रल पल्प एंड पेपर रिसर्च इंस्टिटीट ठीक है जान रखिएगा प्रमुख उद्द्यों यहां पर वही ओडी ओपी की बात हो रही है और दीओ प्रडक्ट यहां वुड कोरविंग मलंब लकडी की नकासी सहारनपूर का ओडीओ पिपर्डक्ट है प्रमुख इस्थाल यहां पर दारुल उलुम देवबंद एक बस्जित है वहां पर प्रमुख बहुत फेमस है और शाकुम्बरी देवी कम बंदीर है और वहां म सामली के प्रणुख अधत्यान से बिल्कुल किमिला वह हिन्दी खड़ी नेया लेकिन प्रभावक के साथ प्रणुख उद्योग शब्राइब handicap प्र讲 स्थाल हनुमान के का है वहां पर यहां शब्राइब केरे हैं एक केंपस है वहाँ पे सबसे प्रमुख स्थाल सामले में वहीब है अगला जिला है मुझफवनगर का लोकेशन आप देखी सकते हैं तो इसमें प्रमुख भासा हिंदी खड़ी बोली प्रभाण हे हर्याणी प्रभाव के साथ क्योंकि हर्याणा से लगा हुआ है यह पुरच इसका ओडियोपी प्रड़क्ट है और प्रमुख स्थाल है हनुमंत धाम जहां पर शुक्देव मंदीर और सुक्रताल हनुमत धाम शुक्देव मंदीर और सुक्रताल मुझफवर नगर के प्रमुख स्थाल है अगला जिला है बिजनौर बिजनौर की लोकेशन आप यह दे और गंगा नदी का उत्रप्रदेश पर प्रवेश्ट बिजनवर से होता ही है प्रमुक भासा हिंदी खड़ी बोली बोली जाती है प्रमुक उद्योग कास्ट उद्योग है और चीनी मिल वहां बहुत मात्रा में कास्ट उद्योग लकडी के बने हुए शामार खेलों ने बिजनवर के ओडियोपी बहुत ही फेमस और कुड़ तो हां होता ही है चीनी मिल बहुत ज़्यादा है ठीक है क्योंकि जो है गेहूं को बेल्ट उदर पर गेहूं बहुत उत्पातर होता है इसलिए प्रमुक इस्था और पर उद्धूड Di फेमस निजाव उद्धूला का मंदिय बना वगाया है विजनाव में निजाव उदूला का किला विजनाव्ण में हुत्रपरतिस की विजूर् कुटी हुए है अगला जिला वागपत वाेशन का लोकेशन आज देख लिए दिल्ली से रहजेड़ इस इसका पूरो नाम था व्यागपरस्थ है, जो बाद में बागपत बन गया प्रभूक भासा हिंदी बोली जाता है प्रमुक उद्यकु अब ग्रेप फर्णीचर हूंग ऋद्यकु का कई जो घर में सजावती सामाने परीचर वगंडर रहते हैं वहाद पर OLP product है बाघपत का प्रमु खिस्तल है, पूरा महातेव मंदिर है और त्रिलोग तिर्थ धाम वहाद पर बाघपत में इस्तित है पूरा महातेव मंदिर और त市ल लोग तिर्थ धाम बाघपत पर स्तित है अगला जिला है मिरत, मिरत का location आप देख लिजे, बुजपन नगर बागपत बिजनोर से लगा हुआ छेतर है उपनाम है कैची नगर मेरट की कैची बहुत फेमस है और क्रांती नगर भी जानते हैं क्योंकि यही से ही क्रांती शुरुआत की शुरुआत हुई थी अगर पूसता है कि किसी मिरट का ओडिए प्रोडक्ट क्या है तो खेल समाग। ठेक है? Sports Goods. अगला है, हवाई अटा, वहाँ पे मेरत में स्तीत है, डाक्टर अब बेटकर हवाई अटा. प्रमुख संस्थान मेरेट में है Indian Institute of Space Science and Technology Central Potato Research Station शरदार पटेल क्रिसी एवं प्रध्योगी की विश्व विध्याल है यह तीन प्रमुख संस्थान जो कि मेरेट में है इस्थित है आपको फिर से देखना हो तो वीडियो दोबाद देख लीजेगा आगे चलते हैं प्रमुक इस्थल मेरट में जो है प्रमुक इस्थल आलम गीरपूर है जो कि हडपा काली इस्थल है मेरट में प्राफ्थ हुआ हडपा काली इस्थल है ध्यान रखेगा आलम गीरपूर कहां है मेरट में मेरट में हस्तिनापूर्व थी हस्तिनापूर्व का लोकेशन भी जो कि कौर्वो की राज़ारी थी हस्तिनापूर्व मेरट में ही मानी जाती है और स्वतनतरता संखर्ष म्यूजियम इस्तित है क्योंकि जानते हैं क्रांती नगर के नाम से फेमस है क्रांती शुरुवातिया इसी हुई थी और संगहर्ष का मियूजियम मेरट में इस्तित है एक और लोकेशन है हस्तिनापूर में यह जो हस्तिनापूर करवग राधनी वहाँ पर जैन मंदिर भी बना हुआ है मेरट में अम्रोहा अब प्रमुक उस्साव वहाँ पे तिगरी मिला मनाय जाता है अम्रोहा में प्रमुक उद्यव है वहाँ पे वाद्य अंत्र वहाँ पे मतलब म्यूजिशन जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं ढोलक वगड़ा अम्रोहा में बनाय जाते हैं वही उसका ओडियो की प्र प्रमुक्स्थल वासुदेव मंदिर एम तुलसी पार्क वासुदेव मंदिर तुलसी पार्क और मेजर साह विलायज साहिब का मगबर आभी वही पर अम्रोहा में स्तित है कौन सा वासुदेव मंदिर एम तुलसी पार्क है अम्रोहा में और मजार है साह विलायज साहिब जी क तो यह सब मैं जानकारी वीडियो कहां ले पा रहा हूं तो इसके लिए आपको अगर मैं आप देखना चाहिए तो ऑक्सपड की अटलस बहुत ही अच्छी मैप होती है आप उसको मैं लिंक में डिस्क्रिप्शन दे दूगा वहां से खरी सकते हैं और यूपी के विशय में ब परादाबाद जिसे पीतल लंगरी और बरतनों का सहर भी कहते हैं इसकी लोकेशन आप देख लीजे यहां पर है बिलकुल नेपाल से और नेपाल से सटा हुआ है यह जो है इसका प्रमुक खुद दियोग आप बरतनों का शहर के उपनाम से समझ सकते हैं कि यहां पर जोर ब लाइक किजिए अगर अच्छा लगे तो कोई कमी रहे गई कोई गलती होगे तो कमेंट में जरूर मुझे बताएं और अगर ना किया हो तो सब्क्राइब जरू कर देख लिए अगला जिला है रामपूर जिले के लोकेशन देख लीजे और रामपूर जो है बहुत जरी उद्ध्यों के ले प्रसिद्ध चाकूद्यों का भी काम होता है रामपूर जोए बहुत पिम सथाल नवा फैजुल्ला द्वारा निर्मित जामा मस्जिद है और रजा लाइब्रेरी रामपूर में स्थेत है रजा लाइब्रेरी कहा है रामपूर में और फैजुल्ला द्वारा निर्मित जामा मस्जिद रामपूर में है अगली दिल्ली है अगली जो है दिल्ली ही निकला क्योंकि इ बहुती फेमस जिला है इसे छोटी दिल्ली और या उद्ध्योग नगरी के नाम से जलते हैं इसका एक और उपनाम है गेटवेय और यूपी जो है बोलते हैं ठीक अगला जो है उसमें प्रदुक उद्ध्योग जो है इंजिनियरिंग उद्ध्योग ओडी ओपी प्रोडक्ट उसका गाजियाबाद का ओडी ओपी प्रोडक्ट है इंजिनियरिंग उद्ध्योग मतलब इंजिनियरिंग में लगने वाले उकरण और उसके जो मेटल पार्ट्स बनते हैं वो गाजियाबाद में बहुत ही फेमस है कई कंपनियां महाँ पर हैं सिगरेट उद्ध्योग और मोदी नगर जिला वहाँ पर साबन उद्ध्योग बहुत ही ज्यादा मात्रा मनता है हवाई जाज की बात करें तो हवाई अड्डा बहुत ही फेमस है हिंडियन एयर बेस गाजियाबाद का हिंडन एयर बेस बहुत ही फेमस है प्रमुक संथान है महाँ पर जैव उर्वरक अ नहां है गाजियाबाद में है प्रमुकिस्थल में सौन जैंती पार्क गाजियाबाद में महा माया मंदिर गाजियाबाद में और दूधेश्वर नात मंदिर गाजियाबाद में इस्थित है इन सब को और डिटेल से पढ़ने के वीडियो तो बहुत अच्छा है आपको बहु अब अगले जिले के तरफ चलते हैं यह हापुड हापुड छोटा सा जिला है बहुत अच्छा जिला है इसका पूर्ण नाम हरीपूर था हरीपूर के नाम को ही अप्रण्स करके हापुड बना इसका लोकेशन आप देख लिजे यह चमकता हुआ जिला उद्योग वहां पर है हापूर का प्रमुख कुद्योग है प्रमुख संस्थान इंडियन Grain Storage Management & Research Institute प्रमुख मेले है वहां पर गड़ मुकतिस्वर मिला लगता है हापूर में यह आप लोकेशन भी देख सकते हैं और वहां पे बृजगात भी है लगता है काई है इंडियग ग्रेज इस चरूर यहाद रखेगा अग्ला है गौतम भुधनगर जिसे अनुईडा भी जानते हैं कॉमनले इसे हम कहा जानते हैं दिल्ली से बिलकुल लगा हुआ है दिल्ली की चोटी बहर ये भी है इसे शो विंडो ऑफ यूपी कहते है यूपी का शो विंडो है यूपी की सुरुवात होती है यहां से और बहुत सी चीज़े गौतमुन नगर मतलब नोड़ा में इस्थित है वो नोड़ा का प्रमुख उद्धियोग है सिले सिलाइव वस्त मतलब रेडिमेट गार्वेट्स जोते हैं वो नोड़ा में बहुत ज़्यादा उत्पादित होते हैं और अटो मुबाई उद्धियोग तो है हवाई अट्डा दोडोट बहुत ही इंपर्टेन हवाई अट्डे हैं नोड़ा में नोड़ा इंटरनेशनल ग्रीन फिल्ड एय और ताज अंतराष्टी हवाई अट्डा प्रमुक संस्थान तरह सारे हैं देख लिजे नेशनल अकैडमी आफ स्टेटिकल एड्मिस्टेशन नोड़ा में हैं गौतम बुद्ध विस्विद्याले नोड़ा में हैं सनातन धर्ममंदिर नोड़ा में हैं पतेल चौक पतेल ल इंडिया का इकलोता सर्कित न में बुद्धा इंटरनेंशन सर्कुट और राष्टी आपदा मोचन बल का मुख्याले हैं तैसे बोलते हैं उसका मुख्याले कहां पर है नोड़ा मिसले नोड़िज पार्क है नोड़ा में वेब सीटी है, टॉय सीटी है और भारत का वेट लेंड वहाँ परिस्टीन में सूरजपूर वेटलेंड वहां परिस्टी थे नॉपी सूरजपूर वेट लेंड मतलब प्राकरति वाताबरों आई रह तरह था एक ररवेद्ट करन काई। यहां पर है इस में प्रवोक उद्योग चीनी मिट्टी उद्योग और पाटरी उद्योग मंदब बरतन जहां रहें बहुत ही ज्यादा मात्रा मत्रा प्रसिध व्यक्ति तो एक रहे हैं जिया उद्विन बढने आप जानते हैं अगर परते होगा तो जी आउदीन बरनी का नाम सुना होगा वो बुलन सहर से ही बिलॉंग करते हैं प्रसुद्ध मेला वहाँ पर है बल सुन्दरी देवी का मेला बुलन सहर के अनूप सहर में बल सुन्दरी देवी का मेला लगता है बुलन सहर में पर केंदरी काच एवं सेरामिक अनुसंधान वब्रसारण केंद्र और सबसे ज़्यादा पार प्लर अथरप्रतिस का एकलोटा एत्यामिक पावर प्लांट कहां पर है नरौरा में नरौरा कहां बुलन्द सहर प्लंद सहर में तेखесьर में वहां इसे मड फोट भी कहा जाता है इसका नाम है कचिसर दूर गए और बुलन सहर में एक चौराहा है नाम है काला आम काला आम चौराहे में अंग्रेज जो है अपने जो मुझलिम थे उस टाइम के जिनको वो मुझलिम बताते थे उनको यहाँ पर सजा देने का या मुझतव फासी पर लगताने का काम इसका नाम चौराहे पर किया करते थे अगला चिला है संभल संभल का लोकेशन आप देख लिए यह बिल्कुल यहाँ पर है प्रमुक उद्योग संभल में है सींग वयूं अस्थी उद्योग वहां का ODP प्रड़क्ट है सींग यूं अस्थी उद्योग संभल में चलता है और कल की महसो बहुत इंपर्टन है कई बार आ चुका है तो संभल में याद रखेएगा ठीक प्रभवन कुछ थल बाबर दोरा बनाये गया जामा मस्जिद कहां पर है संभल में है इस तित है यह देख लिए यह जामा मस्जिद कैसे बनाता है बाबर ने बनाने वाला राज, सरी, यहाँ पर जिला हो गए, सबसे ज़्यादा जिलों के साथ सीमा लगने वाला जिला, यह कौन सा है, बदायू, ठीक है, सबसे ज़्यादा जिलों के साथ सीमा लगती है, बदायू की, प्रमुक उद्योग है, जरी जर्दोजी उद्योग, जरी का काम, बहुत ज़दा होता है प्रसिद एतिहासिक स्थल वहाँ पर अब्दुलकादिर बदायूनी का जनुस्थली है बदायू में अब्दुलकादिर बदायूनी का जनुवा तब बदायूनी यहाँ पर है common मिलना है बदायूनी बदायू तो प्रमुक इस्थल है हमापे रोजा करके जगह है और मुसेलम करका इस्थल बदायो में प्रसिद है अगला जिला है बरेली बहुत ही फेमस जिला है भाई बरेली का लोकेशन आप देख लिजिए इसकी प्रमुक उद्ध्योग है जरी जर्दोजी का उतियों वहां का ओडि प्रमुक उद्योग है बास उद्योग भी महा होता है और लकडी का फरनीचर बनता है और बेट की छड़ियां बनाई जाती है बरेली में ठीक है बरेली का बजार तो आप जानता ही है जहां पे किसी गाने में बुला जाता है जुंका भी गिरिया था साइट तो जरी प्रमुक साहस्थान है भारती पशुचश्चा अनुसचनधान साहस्थान इज्जतनगर बरेली च करते हैं केंदरी पचछी अनुसचनधान साहस्थान कहाई सिथ है बरेली में और प्रसंदा करखाना और बेली के मुदी नगर जगह पे कृतिम रत्म्छाना खना स्वास्थानगा गयोट प्रसंदा के पात्र discuss प्रसंद पहाएं में इस तरह के और अगे ह्म वीजी वीदियो बनाऊएं कहा है मांचित में बैठ रहे हैं आपके तो प्लीज आप सपोर्ट जरू करेगा मेरे वीडियो को आगे बढ़ते हैं हवाई अड़ा तो बरेली का प्रमुक हवाई अड़ा है बहुत इंपर्टन्स बहुत इस सरा लयात करने में बरेली हवाई अड़ा परसिद्ध एतिहासे की स्थ अजरह अगला जिला है अलिगरा का लोगिर्शन आप देख लीजेए यहाँ पे चमक रहा है और उद्यो नहरी नगरी के नाम से भाई प्रभुक उद्योग जो है ताला यां हाडवेर उद्योग यहाँ पर अलीगण का टाला तो वर्ल्ड फेमस है तो उस वही ताले को ही ओडियोपी प्रोड़क्ट वहाँ पर है ताले बहुत बड़ी संख्या में बनते हैं प्रभुक सहस्थान तो अलीगण मुसलिम स्थित है प्रसइद अतिहासीak तथ है इसका क्या है कि सर्सायाद आमत खान की कर्मस्थली सर्सायाद आमत खान जोते जिननोंने अलीगढ़ मुसलिमil meeting बनाया उन्हों की कर्मस्थाली अलीगढ़ी ही रही और जातर काम एलीगढ़ में किये häuf पर हंपे खैरेश्वर मंदिर एक स्थित है खेरेषवर मंदिर है और दिएसके सेखा जील है वहां पर अलेगर्ण में शेखा जील है प्राकृति के स्थल में देखें और सेखा वंजी बिहार कहां है अलिगर्ण दोज़दार करूंगा अगला जिला है एटा कि एटा के जो है लोकेशन आप देख लीजिए प्रमकुद्धियोग है घुमगुरु घंटी यों पीतल उद्योग जो है एटा का बहुती फेमस उद्योग है ठीक ओडियोपी प्रडक्ट है उसका एटा का प्रसीद एतिहासिक स्थल में आते हैं प्रदेश का सबसे छोटा वंजिव बिहार पटना बड़ सेंचुरी मतलब उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा वंजिव बिहार जिसका नाम है पटना बड़ सेंचुरी कहां पर इस एटा जिले में ही स्थित है और आवगर फोट आवगर फोट भी एटा म यह स्थिति है अगला जिला है कास गं कास गंज की लुकेस्ट देखिए यह देख लिया अगला उसका प्रमु खुद्धयोग है कास राजज जौर ब्लब रही जाधी के कपड़ें निर्मित होते हैं कास जबंत में अमीर खुस्रों का जयंव हुआ था कास जूआ यहा से ल Nós अफ्रेस्थ का जम अफ्रिघsk, तあり कि ब्ला घट जैंव है ठीक परी सब्सक्राइब करने के लिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और यहाँ से सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ पर बटन बना हुआ यहाँ पर क्लिक करेंगे आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं और अगर इसे समधी बुक्स लेनी है तो आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, ठैंक्स पर वचिंग, क्रिश्चना शोनी साइनिंग, ठैंक्यू